Hello everyone and welcome to Instant Biology by Doctor Neelabh. आज जिस टॉपिक पे हम बात करने वाले हैं वो है Restriction Endonucleases. तो Restriction Endonucleases एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, प्राइमरीली इसलिए क्योंकि ये आपका आरडीटी का, अगर गेट की बात करें तो वहाँ आरडीटी के ऊपर काफ़ी ज़्यादा इसके ऊपर से क्वेश्चंस आते हैं। और दूसरा, अगर आप सीएसआईआर नेट की बात करें तो वहाँ पर भी जो एप्लीकेशन पोर्शन है वहाँ यहाँ से क्वेश्चन आ सकते हैं पार्ट सी से। और बाकी अलग-अलग लाइफ साइंसेज एग्जामिनेशन सभी के लिए इसका बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। तो हम लोग इसको दो पार्ट्स में या तीन पार्ट्स में करेंगे। आज का जो लेक्चर है वो बेसिक इंट्रोडक्शन के ऊपर है कि रेस्ट्रिक्शन एंजाइम्स होते क्या हैं और, अ, किस तरीके से फंक्शन करते हैं इसके बारे में है। और नेक्स्ट लेक्चर्स जो होंगे वो टाइप्स ऑफ रेस्ट्रिक्शन एंजाइम्स के बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। तो आज के लेक्चर में हम लोग इंट्रोडक्शन देखते हैं कि रेस्ट्रिक्शन एंजाइम क्या होते हैं, उनका नाम क्यों पड़ा हुआ है, इसका कॉग्नेट बिहेवियर क्या होता है, उन सारी चीज़ों के बारे में देखेंगे। तो सबसे पहले शुरू करते हैं रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लिएज का जो नेचर है, ये कहाँ, किस ऑर्गेनिज्म में पाए जाते हैं, इनका नेचर जो है या ओरिजिन जो है वो प्रोकैरियोटिक है, यानी कि ये प्रोकैरियोटिक ऑर्गेनिजम्स के अंदर देखे जाते हैं। और प्राइमरीली इनका कहाँ पे ओरिजिन देखा गया है, आपके बैक्टीरिया के अंदर ये ज़्यादातर आपके देखे जाते हैं। तो इसीलिए मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है प्रोकैरियोटिक न्यूक्लिएजेस। अब समझने की ज़रूरत है न्यूक्लिएज, मैंने पहले भी बता रखा है अपने, अ, पहले के वीडियोस में, जब भी एज लगा हुआ है किसी चीज़ के साथ, किसी भी बायोलॉजिकल टर्म के आगे अगर आपका एज आपको लगा हुआ दिखता है ए एस ई, तो आप समझ सकते हैं कि ये एक एंजाइम है जो कि कुछ एक काम कर रहा है, इसका एक कुछ, अ, डिटरमाइंड फंक्शन है। तो यहाँ पे न्यूक्लिएज लिखा हुआ है तो इसका मतलब क्या हो गया, न्यूक्लिक एसिड्स को ब्रेक करने वाला एंजाइम। न्यूक्लिक एसिड को ब्रेक करने वाला एंजाइम को ही आप क्या बोलेंगे, न्यूक्लिएज बोलते हैं, ठीक। तो अब प्रोकैरियोटिक न्यूक्लिएज से मतलब इसका ओरिजिन जो होगा वो प्रोकैरियोटिक होगा और वहाँ पे ये न्यूक्लिएज की तरीके से काम करेगा। तो इसके बारे में और डिटेल में अभी जैसे जैसे हम लोग आगे बढ़ेंगे इसके बारे में और डिटेल में भी आपको मैं समझाता चलूँगा। तो ये किस तरीके से काम करते हैं या जो न्यूक्लिएज की एक्टिविटी है, न्यूक्लिक एसिड को तोड़ने वाली जो एक्टिविटी है वो किस तरीके से करते हैं, तो ये कुछ स्पेसिफिक लोकेशन है, यानी कि कुछ स्पेसिफिक सीक्वेंस है जिसको रिकॉग्नाइज करते हैं और रिकॉग्नाइज करने के बाद वहीं से स्ट्रैंड को ब्रेक कर देते हैं या वहीं से स्ट्रैंड को तोड़ देते हैं। तो स्पेसिफिक सीक्वेंस रिकॉग्निशन, ये ध्यान रखना है कि एक स्पेसिफिक सीक्वेंस को रिकॉग्नाइज करेंगे और उसके बाद उसी सीक्वेंस पे काट देंगे या उसके अगल-बगल किसी एक पर्टिकुलर रीजन पे, अ, इसको ब्रेक कर देंगे इस स्ट्रैंड को।
कौन से बॉन्ड्स को ब्रेक करते हैं? तो ध्यान रखेंगे फॉस्फोडाइएस्टर बॉन्ड्स को ये क्लीव कर देते हैं, क्योंकि ये शुगर फॉस्फेट के बीच में जो बॉन्ड होता है, यानी कि जो बैकबोन बनाता है आपके न्यूक्लिक एसिड को, आपको अंदाज़ा होगा कि हर, अ, जो न्यूक्लियोटाइड है वो अपने प्रीसीडिंग जो न्यूक्लियोटाइड है उसके साथ फॉस्फोडाइएस्टर बॉन्ड से जुड़ा रहता है। तो ये न्यूक्लिएज जो है वो क्या करेगा, आपके बैकबोन को ही तोड़ देगा, नाइट्रोजनस बेस को ये हाथ नहीं लगाता है। ध्यान देंगे नाइट्रोजनस बेस से इसका कोई मतलब नहीं है। ये जो बैकबोन है, बैकबोन में फॉस्फोडाइएस्टर बॉन्ड पाए जा रहे हैं, उन फॉस्फोडाइएस्टर बॉन्ड को क्लीव कर देता है। ठीक है, तो यहाँ पे मैंने लिखा भी है cleaving the sugar phosphate backbone at this particular site. कौन सी साइट की बात कर रहे हैं हम? जिसको रिकॉग्नाइज किया था। ध्यान देने वाली बात है कि हो सकता है जहाँ पे रिकॉग्नाइज किया वहीं पे ब्रेक कर दे, या जहाँ पे रिकॉग्नाइज किया हो सकता है उससे कुछ आगे या उससे कुछ पीछे ब्रेक कर सकता है। ये चीज़ें याद रखिएगा, इसके बारे में और डिटेल में अभी डिस्कस करेंगे जैसे जैसे वीडियो, जैसे जैसे सीरीज़ आगे बढ़ेगी। Nitrogenous bases are not damaged. ध्यान रखने वाली बात क्या है, जिसमें नाइट्रोजनस बेस जो हैं आपके, ये बिना डैमेज किए हुए रहेंगे, इसको टच भी नहीं किया जाएगा, सिर्फ और सिर्फ फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड को ब्रेक किया जाता है। अच्छा, यहाँ पे समझने की ज़रूरत है कि अगर आपने ये एक्सपेरिमेंट दोबारा किया, मान लीजिए आपने सेम टेम्पलेट लिया हुआ या सेम डीएनए स्ट्रैंड लिया हुआ है, उसको आपने पहली बार किसी रेस्ट्रिक्शन एंजाइम से कट किया तो आपको कुछ स्ट्रैंड्स मिलेंगे, कुछ कुछ रीजन्स पे कट हुआ होगा तो कुछ स्ट्रैंड्स मिलेंगे। अगर आपने यही एक्सपेरिमेंट चार दिन बाद, पाँच दिन बाद, दस दिन बाद, बीस दिन बाद दोबारा रिपीट किया तो जो ये क्लीवेज है यानी कि जो कटिंग है वो रिप्रोड्यूसिबल है और प्रेडिक्टेबल है। आप पहले से पता लगा सकते हो कि ये स्ट्रैंड एक गिवन स्ट्रैंड है, ये कितने भाग में कटेगा ये आप पहले से पता लगा सकते हो, और चाहे आप वो बीसियों बार रिप्रोड्यूस करो वो आपको रिजल्ट जो है वो सेम मिलेंगे। क्यों? क्योंकि जो रेस्ट्रिक्शन एंजाइम्स हैं, Restriction Endonucleases हैं, they are very specific in nature, उनका क्लीवेज साइट चेंज नहीं होता एक्सपेरिमेंट टू एक्सपेरिमेंट, ये ध्यान रखेंगे। यानी कि अगर एक रेस्ट्रिक्शन एंजाइम है मेरे पास, जैसे कि इको आर वन, तो इको आर वन की रेस्ट्रिक्शन साइट प्री डिफाइंड है, वो उसी पे कट करेगा, इसके अलावा और कहीं कट नहीं करेगा। अब ध्यान देने वाली बात है कि जब कटिंग होगी, भाई ये दोनों स्ट्रैंड्स को कट करेगा साथ में, ठीक है, दोनों स्ट्रैंड्स को साथ में कट किया तो हर कट पे एक थ्री प्राइम ओ एच मिलेगा और एक फाइव प्राइम फास्फेट मिलेगा। एक ही स्ट्रैंड पे, एक, एक ही स्ट्रैंड पे आपको थ्री प्राइम ओ एच भी मिलेगा और फाइव प्राइम फॉस्फेट भी मिलेगा। दूसरे स्ट्रैंड पे भी यही चीज़ होगी। अब इसको मैं करके भी आपको दिखाता हूँ। चलिए ज़रा इसको समझने की कोशिश करें। मैं यहाँ पे क्या कह रहा हूँ कि जब इसकी ये, ये पर्टिकुलर स्ट्रैंड है आपके पास, सपोज करिए ये वाला स्ट्रैंड, ये आपके पास फाइव प्राइम टू थ्री प्राइम ये स्ट्रैंड है, ये strand three prime to five prime है, और सपोज करिए कि, अ, यहाँ पे एक सीक्वेंस है, ये सीक्वेंस है जिसको रिकॉग्नाइज कर रहा है, जिसको आपका रेस्ट्रिक्शन एंजाइम, यहाँ जो भी आप रेस्ट्रिक्शन एंजाइम दे रहे हैं वो इसको रिकॉग्नाइज कर रहा है। तो वो क्या करेगा, वो इस स्ट्रैंड को काटेगा और इस स्ट्रैंड को भी काट सकता है, दोनों स्ट्रैंड को कट कर देगा। अब जब दोनों स्ट्रैंड को कट किया है तो आपको किस तरीके के फ्रैगमेंट्स मिलेंगे जी? ये फाइव प्राइम रीजन था, तो इस जब यहाँ पे कट होगा तो यहाँ पे जो स्ट्रैंड मिलेगा आपको, ये फाइव प्राइम रीजन था, और यहाँ पे जो आपको स्ट्रैंड मिलेगा ये थ्री प्राइम रीजन मिलेगा, थ्री प्राइम। तो आपको पता है कि थ्री प्राइम पे ओ एच फ्री रहता है। फिर जो यहाँ पे स्ट्रैंड मिला, अब जहाँ इसके आगे जो ये काटा आपने यहाँ पे, तो जो दूसरा स्ट्रैंड मिलेगा वो फिर से फाइव प्राइम होगा और यहाँ पे थ्री प्राइम ओ एच ही है। तो ये देख रहे हैं आप कि एक ही स्ट्रैंड पे आपको क्या मिला, थ्री प्राइम ओ एच। जो आपने एक स्ट्रैंड कट किया था आपको यहाँ पे थ्री प्राइम ओ एच दिख गया और फाइव प्राइम फॉस्फेट मिल गया वन स्ट्रैंड पे, सिंगल स्ट्रैंड पे। और सेम जब इस स्ट्रैंड को भी आपने कट किया तो यहाँ से ये पहले ये थ्री प्राइम ओ एच था, तो यहाँ पे जब आपने कट किया तो ये इसको फाइव प्राइम फॉस्फेट यहाँ पे मिला। और नेक्स्ट जब ये, ये यहाँ से कट गया तो ये जो ये वाला जो स्ट्रैंड है उसमें क्या होगा, उसमें थ्री प्राइम ओ एच मिल गया आपको और यहाँ पे फाइव प्राइम फॉस्फेट। ठीक, तो एक ही स्ट्रैंड को काटने पे आपको एक एंड जो है वो फाइव प्राइम एंड मिलेगा, दूसरा एंड जो है वो, अ, आपको, अ, फॉस्फेट, अ, एंड मिलेगा। एक प्राइम थ्री, एक एंड थ्री प्राइम ओ एच होगा और दूसरा end five prime phosphate end होगा। इसके, इसके पीछे एक कॉन्सेप्ट है भाई, आपको मुझे लग, अ, उम्मीद है कि आपको इसके बारे में आइडिया होगा। जरा मैं समझाता हूँ इसको चीज़, इस चीज़ को, इस चीज़ को समझने की कोशिश करते हैं। आपको पता होगा, अगर मैं यहाँ पे एक, अ, ये मान लीजिए ये हमारे शुगर है, ये शुगर है, आपको पता है कि यहाँ पे शुगर से नाइट्रोजनस बेस जुड़ा रहता है और यहाँ पे शुगर से आपका फॉस्फेट जुड़ा रहता है और ये शुगर का आपका थ्री प्राइम ओ एच होता है। अब ये मैं कहना चाह रहा हूँ कि जो नेक्स्ट शुगर आएगा, जो इसके ये मान लीजिए ये फर्स्ट, अ, अ, ये न्यूक्लियोटाइड है और जो नेक्स्ट न्यूक्लियोटाइड आने वाला होगा, मान लीजिए मैं इसको इस तरीके से बना देता हूँ, ये देखिए शुगर, ये नाइट्रोजनस बेस, ये फॉस्फेट और ये थ्री प्राइम ओ एच। सेम वैसे ही मैंने वैसे का वैसे ही जैसे ऊपर वाला था वैसे ही मैंने इसको नीचे वाला बनाया है। अब मैं कहना क्या चाहता हूँ यहाँ पे कि ये जो फॉस्फेट है, ये फॉस्फेट जो है वो इस थ्री प्राइम ओ एच पे अटैक करता है और फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड बना लेता है। फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड का मतलब क्या हो गया, ये देखिए ये वाला इस, इस जगह पे आपको दिख रहा है ये कार्बन है, तो ये कार्बन के साथ सी ओ फॉस्फेट ओ और सी, ये सी ओ पी ओ सी वाला बॉन्ड जो है ये आपका फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड बनता है। तो कार्बन, ये वाला कार्बन, फिर उसके बाद ये इस फॉस्फेट के साथ जुड़ा हुआ ऑक्सीजन, सी के बाद ओ हो गया, फिर ये फॉस्फेट हो गया, फिर उसके बाद फॉस्फेट के नीचे ऑक्सीजन रहता है और फिर यहाँ पे कार्बन है। तो सी ओ पी ओ सी, इसी बॉन्ड को हम लोग फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड बोलते हैं और यही बॉन्ड जो है आपका जो Restriction Endonucleases है वो क्लीव कर देता है। इसी को क्लीव करने के बाद क्या होता है, जो दोनों स्ट्रैंड्स मैंने जो अलग-अलग बनाए थे वो चीज़ यहाँ पे बन जाती है। तो इसी चीज़ को मैं बना, बनाने, बताने की आपको कोशिश कर रहा था यहाँ पे Restriction Endonucleases के फंक्शन के तौर पे। इसी, इसी वजह से, क्योंकि ये Restriction Endonucleases जो है वो आपके स्ट्रैंड्स को क्लीव कर देता है, इसी रीज़न की वजह से इनको मॉलिक्यूलर सिजर्स या नेचर्स एक्स-, एक्सक्विजिट स्कैल्पल्स भी बोला जाता है। आपने स्कैल्पल का नाम सुना होगा, एक इंस्ट्रूमेंट होता है, और सिजर्स को तो सभी लोग जानते हैं। सिजर्स से क्या होता है, किसी चीज़ को काटा जा सकता है। ये मॉलिक्यूलर सिजर्स कहलाते हैं क्योंकि ये मॉलिक्यूलर बायोलॉजी में या रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी में इनका काफ़ी ज़्यादा रोल है और चीज़ों को कट करने के लिए। अभी हमने देखा था किस तरीके से ये फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड को ब्रेक कर रहे थे, इसीलिए इनका बहुत ज़्यादा रोल है मॉलिक्यूलर बायोलॉजी में। अब ये इसका इतना इम्पैक्ट था मॉलिक्यूलर बायोलॉजी में या, अ, जो जेनेटिक इंजीनियरिंग में इसका इतना ज़्यादा इम्पैक्ट था कि इसके, इसको डिस्कवर करने वाले साइंटिस्ट को नोबेल प्राइज़ मिला था फिजियोलॉजी या मेडिसिन में। तो कौन-कौन से साइंटिस्ट थे? आर्बर, वर्नर आर्बर थे, एच ओ स्मिथ थे और डी नाथन्स थे। इन तीनों को कंबाइंड वे में फिजियोलॉजी या मेडिसिन के ऊपर Restriction Endonucleases को डिस्कवर करने के लिए नोबेल प्राइज़ मिला था। चलिए अब आगे बात करते हैं आरएम सिस्टम की, Restriction Modification सिस्टम। ये बहुत ध्यान से समझने की ज़रूरत है। अक्सर स्टूडेंट्स को पता ही नहीं होता कि आखिर इसको रेस्ट्रिक्शन एंजाइम बोला क्यों जाता है, या रेस्ट्रिक्शन एंजाइम अगर, अगर किसी डीएनए को काट देता है तो वो अपने होस्ट के डीएनए को क्यों नहीं तोड़ देता, वो केवल और केवल बाहर से जो चीज़ आ रही है उसी डीएनए को क्यों तोड़ रहा है, होस्ट के डीएनए को क्यों नहीं तोड़ देता। तो इसको समझने के लिए Restriction Modification सिस्टम को अच्छी तरीके से समझते हैं। तो रेस्ट्रिक्शन, यहाँ पे Restriction Modification सिस्टम का मतलब क्या है? रेस्ट्रिक्शन एंजाइम यहाँ पाया जा रहा है, इसको मैं आर से बता रहा हूँ, और यहाँ पे मिथाइल ट्रांसफरेज एंजाइम पाया जा रहा है जिसको मैं टी से बता रहा हूँ। दोनों एंजाइम्स मिलते हैं एक होस्ट के अंदर जिसके पास एबिलिटी है या जिसके पास ये ताकत है कि वो, अ, किसी भी बाहर से आने वाली चीज़ को समझने की कोशिश करिएगा। अगर आप बाहर से या फॉरेन डीएनए को किसी बॉडी के अंदर इंसर्ट करने जा रहे हैं तो क्या होगा, वो बॉडी चाहेगी या वो ऑर्गेनिज्म चाहेगा कि बाहर से डीएनए ना आने पाए। यही होता है बैक्टीरियोफेज और बैक्टीरिया के इंटरैक्शन में। बैक्टीरियोफेज वायरस क्या करता है, प्रयास करता है कि वो अपना डीएनए बैक्टीरिया के अंदर डाल दे और उसके बाद बैक्टीरियल मशीनरी को, अ, पूरी तरीके से काबू उस पर पाले और अपना जो वो चाहता है वो बनाना शुरू कर दे उसकी बैक्टीरियल मशीनरी। बट सेम वे में अब बैक्टीरिया भी तो इवॉल्व हो रहा है, तो बैक्टीरिया ने इवॉल्व इवोल्यूशन के दौरान अपने अंदर Restriction Modification System जो है वो डेवलप कर लिया। अब Restriction Modification System से क्या हो रहा है, एक चीज़ हो रही है कि अब जैसे ही वायरस का डीएनए, वायरस का आरएनए बैक्टीरिया के अंदर आता है तो बैक्टीरिया उसको पहचान लेता है और उसको तोड़ देता है या उसको ब्रेक कर देता है। किस वजह से, किस प्रोसेस के थ्रू? Restriction Endonucleases के थ्रू। तो यहाँ पे जो एंजाइम है रेस्ट्रिक्शन एंजाइम काम करते हैं और उसके डीएनए को छोटे-छोटे हिस्सों में तोड़ देते हैं। तो अब यहाँ पे सवाल उठता है कि ये रेस्ट्रिक्शन एंजाइम्स क्या बैक्टीरिया के डीएनए को नुकसान नहीं पहुंचाते? क्या केवल वायरस के डीएनए को कैसे नुकसान पहुंचा सकते हैं या केवल वायरस के डीएनए को ही कैसे आइडेंटिफाई कर सकते हैं? तो इसका आंसर सिंपल सा है कि जो बैक्टीरिया है वो अपने डीएनए को मॉडिफाई कर लेता है। मॉडिफाई कैसे करेगा? मिथाइल ग्रुप, आपको पता है सी एच थ्री ग्रुप है, मिथाइल ग्रुप को अलग-अलग पोजीशंस में जा करके अपने डीएनए के में इंटीग्रेट करवा देता है। यानी कि सपोज करिए अगर मैं कहूँ कि अगर मैं कह रहा हूँ कि ये डीएनए है बैक्टीरिया का, सपोज करिए ए टी जी जी इस तरीके से है, तो यहाँ पे वो मिथाइल लगा देगा। यहाँ पे सपोज करिए मिथाइल ग्रुप लग गया, तो अब क्या है, रेस्ट्रिक्शन एंजाइम मान लीजिए यहाँ पे आता है इसको काटने के लिए, तो वो देख लेगा कि ये सी एच थ्री ग्रुप लगा है, इसको पहचान ही नहीं पाएगा। जब पहचान नहीं पाएगा तो काटने का तो सवाल ही दूर है। लेकिन वायरस इतना चालाक नहीं था, वायरस ने अपना डीएनए अंदर डाला, उसका डीएनए मॉडिफाइड नहीं था, रेस्ट्रिक्शन एंजाइम ने पहचाना और इसको टुकड़े टुकड़े कर दिए, वायरस इन्फेक्शन नहीं कर पाया। तो यही कॉन्सेप्ट है आरएम सिस्टम का, ये Restriction Modification System का। यहाँ पे दो एंजाइम, दो अलग-अलग एंजाइम, अ, भी काम कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे एक और कॉन्सेप्ट इंपॉर्टेंट है, Restriction Modification System में या तो दो सेपरेट एंजाइम होंगे, यानी कि रेस्ट्रिक्शन एंजाइम अलग और मिथाइल ट्रांसफरेज अलग। मिथाइल ट्रांसफरेज मतलब जो मॉडिफिकेशन कर रहा है, ये जो मिथाइल ग्रुप को ऐड कर रहा है, तो रेस्ट्रिक्शन एंजाइम अलग, मिथाइल ट्रांसफरेज अलग भी हो सकता है। और दूसरी चीज़ क्या है, ये दोनों सेपरेट सब एक ही एंजाइम के अलग-अलग सब, सब यूनिट के तरीके से भी रह सकते हैं। जैसे अगर दो चेन है एक एंजाइम की, तो अल्फा चेन जो है वो आपकी रेस्ट्रिक्शन एंजाइम की तरीके से काम कर रही है, बीटा चेन जो है वो आपकी, अ, मॉडिफिकेशन सिस्टम की तरीके से या मिथाइल ट्रांसफरेज सिस्टम के तरीके से काम कर रही है। या अगर अलग-अलग चेन नहीं है, मान लीजिए कि ये सिंगल चेन ही है, अगर मान लीजिए ये सिंगल चेन ही है, तो हो सकता है यहाँ से यहाँ तक ये वाला जो डोमेन है वो आपका, अ, रेस्ट्रिक्शन एंजाइम के तरीके से काम कर रहा है और जो बाकी बचा हुआ जो डोमेन है इतना वो मॉडिफिकेशन सिस्टम के तरीके से काम कर रहा है। तो ये Restriction Modification System का मतलब ये हो गया, ये सेपरेट एंजाइम के तरीके से भी काम कर सकते हैं और सेपरेट सब यूनिट्स या सेपरेट डोमेन्स की तरीके से भी काम कर सकते हैं। इतनी चीज़ समझ में आ गई होगी। अब सिग्निफिकेंस क्या है जी इस चीज़ का? बैक्टीरिया का ये Restriction Modification system जो है ये बैक्टीरिया में प्रिमिटिव इम्यून सिस्टम के तरीके से काम करता है। बैक्टीरिया में बी सेल टी सेल का कॉन्सेप्ट तो है नहीं, या ह्यूमरल या सेल मीडिएटेड इम्यून रिस्पॉन्स तो डेवलप नहीं होता। तो वहाँ पे क्या है, प्रिमिटिव इम्यून सिस्टम जो पहले के बहुत पुराना, बहुत एज ओल्ड इम्यून सिस्टम जो है वो बैक्टीरिया का यही है। ये इम्यून सिस्टम का काम क्या होता है? एनालॉगस है इम्यून सिस्टम जो हमारा है वही उसका तरीके का भी है। बस कॉन्सेप्ट ये है कि वो अपने आप को बचाने के लिए B cell T cell produce नहीं करता है, वो अपने आप को बचाने के लिए Restriction Modification system को डेवलप किया हुआ है, जहाँ पे बाहर से आने वाला कोई भी डीएनए या बाहर से आने वाला कोई भी आरएनए उसको डिग्रेड करने का काम आपका Restriction Modification system करता है। साथ-साथ में अपने डीएनए को या अपने आरएनए को प्रोटेक्ट करने का भी काम मॉडिफिकेशन सिस्टम करता है। चलिए तो देखते हैं ये। अच्छा, एक चीज़ और कॉन्सेप्ट यहाँ पे बताना है कि ये ज़रूरी नहीं है कि सिर्फ और सिर्फ बैक्टीरिया में ही देखने को मिले, कुछ एक वायरसेस में भी ये देखने को मिला है और आर्किया में भी ये देखने को मिला है। आर्किया को तो आप जानते ही हैं, आर्किया तो एक्स-, एक्सट्रीम कंडीशंस में रहने वाले ऑर्गेनिजम्स को बोलते हैं। तो also seen in viruses and archaea. अब एक कॉन्सेप्ट आता है host control restriction and modification. यहाँ पे जो कुछ मैंने बोला उसको एक फिगर के फॉर्म में मैं दिखाऊंगा। यहाँ पे देखिए क्या हो रहा है, एक वायरस है, आप देख पा रहे हैं, ये आपका वायरस है। वायरस क्या कर रहा है, अपना उसने डीएनए जो है वो बैक्टीरिया के अंदर इंसर्ट किया। अब ये बैक्टीरिया का डीएनए है, ये जो गोल वाला है ये बैक्टीरिया का डीएनए है, और बैक्टीरिया के डीएनए के अंदर वायरस ने अपना डीएनए इंसर्ट किया। बैक्टीरिया देख रहा है बहुत ध्यान से ये सब होते हुए, और उसके बाद वो क्या करता है, वो धीमे से अपने Restriction Modification system को एक्टिवेट करता है। और Restriction Modification system क्या कर रहा है, वो अपने डीएनए को मिथाइलेट कर दे रहा है। देखिए मैंने यहाँ M E M E M E लिख रखा है, ये मिथाइलेट कर दिया, और रेस्ट्रिक्शन सिस्टम ने क्या किया, बाकी इसको, इसके डीएनए को टुकड़े टुकड़े कर दिया। अब इसकी वजह से क्या हुआ, वायरस जो था उसका जो, अ, मोटिव था कि इसके ऊपर आकर के पूरा, अ, काबू कर लेना, तो वो सब धरा का धरा रह गया। वो इसके डीएनए जब, अ, डिग्रेड हो गया तो अब ये कुछ नहीं कर सकता। तो यही चीज़ मैंने लिखा है, वायरस यहाँ पे आकर के एड्जॉर्ब, एड्जॉर्ब किया इसके सरफेस के ऊपर और अपने डीएनए को इंजेक्ट करने की कोशिश की, लेकिन होस्ट के रेस्ट्रिक्शन एंजाइम ने इसके टुकड़े टुकड़े कर दिए और होस्ट के मॉडिफिकेशन सिस्टम ने अपने डीएनए को मॉडिफाई कर दिया। ये चीज़ समझ में आ गई होगी। भाई जो ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया हैं, आपने देखा भी होगा, gram positive gram negative bacteria का मैंने एक वीडियो बना रखा है, अगर आपने नहीं देखा है तो उसको ज़रूर देख लीजिएगा। तो ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया में आपने देखा होगा कि उनकी जो ये जो स्पेस होता है आउटर, अ, मेम्ब्रेन और इनर मेम्ब्रेन के बीच में, इन्होंने एक और, अ, बढ़िया तरीका एक अपना रखा है ताकि इनके जो, इनका जो बैक्टीरिया का जो डीएनए है उसके ऊपर कोई आँच ना आए, उसके ऊपर कोई दिक्कत ना आए। जो भी बाहर से आ रहा है उसके हम टुकड़े टुकड़े कर दें, उसकी बैंड बजा दें, लेकिन हमारी कोई दिक्कत ना हो। इस चीज़ का खास ख्याल ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया में रखा गया है। इसको भी ज़रा समझ लेते हैं किस तरीके से।
तो ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया बड़ा ही चालाक तरीके से इसको क्या किया गया है कि आउटर मेम्ब्रेन और इनर मेम्ब्रेन के बीच में जो पेरीप्लाज्मिक स्पेस है, जो ये स्पेस दिख रहा है, उसके अंदर इसने क्या रखा रखा है, अपना रेस्ट्रिक्शन एंजाइम को वहाँ पे लोकलाइज कर रखा है और मिथाइल ट्रांसफरेज को या मॉडिफिकेशन सिस्टम को उसने साइटोप्लाज्म के अंदर लोकलाइज कर रखा है। तो जैसे ही आ, कोई भी इस तरीके का कोई बैक्टीरिया का या कोई वायरस वायरस डीएनए के अंदर आता है तो रेस्ट्रिक्शन एंजाइम्स इसको बाहर ही तोड़ देते हैं और मिथाइल ट्रांसफरेज इसको अंदर आकर के इसको आप मिथाइलेट कर देता है, जिसकी वजह से अगर कोई संभावना थोड़ी सी भी रहे कि रेस्ट्रिक्शन एंजाइम अंदर आ रहा है तब भी वो अपने डीएनए को डिग्रेडेशन या अपने डीएनए को तोड़ ना सके। तो ये पहला पार्ट था Restriction Endonucleases का के ऊपर। मुझे उम्मीद है कि आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो प्लीज़ इसे लाइक करिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करिए। Thank you so much, have a great day.